सरकार ने भले ही गेहूँ का import ये कहते हुए इनकार किया है कि देश में गेहूँ का पर्याप्त स्टॉक मौजूद है, लेकिन सच्चाई तो ये है कि त्योहारों से पहले गेहूँ और चावल दोनों की कीमतों में उछाल देखने को मिल रहा है। इसी पर आपको बता दें कि गेहूँ और चावल के दाम लगातार मंडियों में बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। गेहूँ की कीमत चार फीसदी तो चावल की कीमत सात फीसदी बढ़ चुकी है। गेहूँ चौबीस से छब्बीस रुपए प्रति किलो में मिल रहा है तो वहीं चावल की कीमतें एक से दो रुपए प्रति किलो बढ़ी हैं। भारी बारिश से गेहूँ मंडियों में नहीं पहुँच पा रहा। हालाँकि सरकार ने गेहूँ import से इनकार किया है। सरकार का कहना है कि देश में गेहूँ का पर्याप्त स्टॉक मौजूद है, गेहूँ के import की फिलहाल कोई जरूरत नहीं है। गौरतलब है कि इस साल गेहूँ की फसल उत्पादन और क्वालिटी दोनों दृष्टि से काफी कमजोर रही है। अत्यधिक गर्मी के कारण गेहूँ की फसल की कटाई के समय ही गेहूँ का दाना सिकुड़ गया, जिसकी वजह से उत्पादन कम हुआ और क्वालिटी भी बिगड़ चुकी है। यही बड़ा कारण था कि गेहूँ के भाव अप्रैल 2022 से ही MSP से काफी ऊँचे बने रहे और जिसका असर ये देखने को मिला कि सरकारी खरीद बुरी तरह से प्रभावित हुई और कुल सरकारी खरीद एक सौ नवासी लाख टन से आगे नहीं बढ़ पाई। आपको बता दें कि बारिश की कमी से इस साल धान की बुआई भी घटी है। धान की बुआई पिछले साल के मुकाबले आठ फीसदी घटती दिखाई दे रही है। आंकड़ों के मुताबिक चावल की खरीफ रोपाई में बड़ी गिरावट देखने को मिली है। उत्तर प्रदेश से पश्चिम बंगाल तक मानसून काफी कमजोर रहने से धान की रोपाई लगभग तेरह फीसदी कम बताई जा रही है। जानकारों का कहना है कि इसके असर से लगभग डेढ़ करोड़ टन चावल का उत्पादन कम हो सकता है। ऐसे में बाजार जानकार मानकर चल रहे हैं कि आगे चलकर गेहूँ और चावल दोनों की कीमतें त्योहारी सीजन के अंदर तेज बनी रह सकती हैं। Bureau report, market times TV.